बहे बिगर प्रीत नहीं है, जब तक बच्चे के बहे नहीं होगा, वो क्यों पड़ाई करेगा? ने, ये मैं नहीं मानता, वे पैसो से अच्छी एजुगेशन मिलती है अगर पैसो से अच्छी एजुगेशन मिलती, तो एक गरिब का बच्चा I.S.I.P.S. नहीं बनता हाँ, सुईदा जरूर पैसे से मिल जा सकती है, लेकिन सिक्सा पैसो से नहीं मिलती पढ़ने वाला बच्चा सरकारी स्कूल में भी पढ़ता है, प्राइबेट में भी पढ़ता है उस बच्चे के लगन होनी चीए, लगन से पढ़ाई होती है, पैसो से कोई सिक्सा नहीं मिलती देखो यह नहीं सरकार का बहुत गलत किया है, सरकार ने, कि भे बिगर प्रीत नहीं है, जब तक बच्चे के भे नहीं होगा, वो क्यों पढ़ाई करेगा, उसको पता है कि जब मैं आट वी तक तो फेल होंगा ही नहीं, तो वो पढ़ाई नहीं कर पाएगा, और टीचर्स क भी दवाओ कम रहता है, कि चलो आट वी तक तो बच्चा फेलो, तो होगा नहीं, तो मेरा रजल्ट भी सही रहेगा, और रजल्ट नहीं बिगड़ेगा, तो यह बहुत गलत किया है, इसमें गवर्मेंट को सुधार करना चीए, अगर बच्चा आट वी में नहीं पढ़ता है, जब तक अगर टीचर बच्चे को डाटेगा नहीं, उसके बहनी होगा, टीचर का वो कहना नहीं मानेगा, और गुरू और जो शिस्से के बीच की जो व्यवार है, वो भड़ता, खाई बढ़ती जाएगी उनके, और बच्चों में इसका खलत प्रभाव पढ़ता है, त यह ऐसा नहीं होना चीए, आजकल प्राइवेटी स्कूलों में कोई नहीं आना पढ़ना आने चाता है, सब इस सरकारी स्कूल में जाना चाते है, टाइम पास करना चाते है, तो अगर प्राइवेट में हैगा, तो महनत करने पड़ेगी, उसको पुरा समय देना पड़ेगा पूरा लगन के साथ बढ़ा ही गड़ाने पड़ेगी, सरकारी दोकरी में जाके राद में टाइम पास करने की सोचता है, यह बहुत गलत है, कि कोचिंग सेंटर में हो सकता है, सिक्सा जरूर मिल जाए, लेकिन संसकार नहीं मिलेंगे, संसकार तो जब तक बच्चा स्कूल म में कोई संसकार नहीं सिकाता, संसकार स्कूल में ही मिलेंगे, और यह यह जो डेमो क्लास का यह जो चल रहा है, चलन, यह मेरे हिसाब से बहुत गलाता है, देखो, हम ऐसे पेरेंट्स को हमारे साब से टीट करते हैं, पेरेंट्स चाहे कुछ भी कहीं, लेकिन हम एक संस्था लेके बैटे हैं, यह सिक्सा दी जाती है, तो हम पेरेंट्स के साथ गलत विवार कभी नहीं करते जो कोई अगर पेरेंट्स हमारे साथ गलत विवार भी करता है तो हम अम उसको हमारे साथ से समझाते हैं हमारे साथ से टीर करते हैं नहीं नहीं हम पूरे मन से प्रयास करेंगे प्रयाज ही नहीं करेंगे, दिखाएंगे ही, और ऐसी अगर मूवी आती है, हम तन्मन दन्ज से उसको सपोर्ट करेंगे. अन्मोल जी को सबसे पहले मैं बदाए देना चाहता हूँ, कि इस सेत्र में आगे-आगे उन्होंने एक रास्ता दिखाया है, और एक सिक्सा के सेत्र में नई रोस्टनी डाली है, इसके लिए उन्हों बदाए के पात रहे.